अगर आपका Tarot Occult में इंटरेस्ट है, आप सीखना चाहते हैं, we have a tarot certification course जिसमें A to Z about tarot आपको सीखने को मिलेगा। When I say A to Z मतलब बहुत सिंपल बेसिक चीज़ों से लेकर मेन मेन टॉपिक्स तक, जैसे कि रीडिंग से पहले कैसे आप एक्सटर्नल इंटरनल एनवायरनमेंट क्रिएट करें, और जो मेन मेन टॉपिक्स हैं major arcana, spreads, framing the question, each and everything related and connected to tarot is covered in this course. और कार्ड्स के मीनिंग्स मैं आपको इस तरीके से समझाती हूँ कि एक इंस्टेंट कनेक्ट आप अपने कार्ड्स के साथ महसूस करते हैं, आपको कार्ड्स के मीनिंग्स लर्न करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। एंड अपनी इस जर्नी को कैसे आप फर्दर लेकर जा सकते हैं, यानी कि कैसे अगर आप प्रोफेशनल Tarot Card Reader बनना चाहते हैं, अपना करियर Tarot में बनाना चाहते हैं, वो भी इस कोर्स में कवर्ड है। इसी से ही रिलेटेड कोई भी सवाल, कोई भी डाउट आपके मन में है, आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये सेवनटीन्थ जून से लेकर ट्वेंटी थर्ड जून तक की आपकी Tarot Readings हैं, Tarot प्रिडिक्शंस हैं और इस वीडियो में सभी साइंस के साप्ताहिक राशिफल हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपकी राशि के सामने टाइम स्टैम्प है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपकी रीडिंग आ जाएगी। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम इस रीडिंग को हम किस साइन के हिसाब से देखें, तो Tarot Reading को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। चलिए एरीज, आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है क्वीन ऑफ सोर्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में आप काफ़ी लॉजिकली चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं और अगर ऐसा नहीं है तो इस कार्ड की तरफ से आप लोगों के लिए एडवाइस है कि चीज़ों को लेकर, लोगों को लेकर, सिचुएशन को लेकर बिल्कुल भी इमोशनल ना हो। बहुत ज़्यादा आप माइंड से चीज़ों को डील करें, एक स्ट्रेटजी बनाएं, प्रॉपर होमवर्क करें, करें और बहुत क्लैरिटी के साथ आप चीज़ों को डील करें। ऑलरेडी ऐसा कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं कर रहे हैं तो फिर से कहूँगी कार्ड की तरफ से आपके लिए एडवाइस है, क्योंकि यहाँ पे क्वीन का कार्ड है। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई फीमेल या फिर मेल फिगर भी हो सकते हैं जिनकी फेमिनिन एनर्जीज़ हैं, बहुत ब्लंट हैं, स्ट्रेट फॉरवर्ड हैं अपने कम्युनिकेशन में और बहुत लॉजिकल हैं, उनके साथ आपकी ज़्यादा इंटरेक्शन हो रही है, ज़्यादा बातचीत हो रही है। कुछ के लिए पॉजिटिव रह सकती है, कुछ के लिए थोड़ी सी नेगेटिव रह सकती है। हो सकता है कि वो थोड़ा सा आपको डोमिनेट करना चाह रहे हैं, कंट्रोल करना चाह रहे हैं, अपने तरीके से चलाना चाह रहे हैं। और अगर ये आपकी एनर्जीज़ हैं एरीज, तो आप you know अपने तरीके से चीज़ों को करना चाह रहे हैं। आपको इस वीक ऐसा लग सकता है कि बस बहुत हो गया, अब मुझे ना किसी से दबना नहीं है, डरना नहीं है। बहुत आपको ऐसा लग रहा है कि आप क्लियर हैं और इसी क्लैरिटी के साथ आप आगे जाने चाह रहे हैं। और जब हम ऐसी एनर्जीज़ में होते हैं तो यकीन मानिए हम अपने गोल को भी पा लेते हैं, और हमें सक्सेस भी मिलती है। तो एक बहुत थिन लाइन होती है ईगो और सेल्फ रिस्पेक्ट में। सेल्फ रिस्पेक्ट मेंटेन करने की कोशिश कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, क्लैरिटी के साथ आगे बढ़ रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन इन द प्रोसेस आपको लगे कि थोड़ा सा ईगो की वजह से इश्यूज हो रहे हैं तो ज़रूर इसको चेक करके करेक्ट कर लें। Otherwise queen of swords is a neutral card, it's not a negative card, तो कुछ भी ख़राब नहीं हो रहा है, ठीक ठाक हो रहा है। कार्ड आपको यही एडवाइस कर रहे हैं कि दिल और दिमाग का तो बैलेंस एक आइडियल सिचुएशन होती है, पर इस वीक दिमाग से आप ज़्यादा चीज़ों को डील करें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए रिन्यूअल का कार्ड है। रिन्यूअल के लिटरल मीनिंग को देखें तो फिर से नए सिरे से चीज़ों के होने की बात करता है। अब देखिए जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। अगर पीछे किसी भी लव्ड वन के साथ कुछ इश्यूज हुए हैं, मसले हुए हैं, या फिर किसी भी लेवल पे दूरी आई है, आपका रिलेशनशिप उनके साथ एंड हुआ है, तो चांसेस हैं कि इस वीक आप लोगों का रिकंसिलिएशन हो या फिर नए सिरे से आप लोगों के बीच में बातचीत शुरू हो। एंड ये तो एक सिनेरियो हो गया। दूसरा सिनेरियो ये भी हो सकता है कि आप अपने घर को रेनोवेट करना चाह रहे हैं या फिर किसी चीज़ को एंड करके नए सिरे से कोई चीज़ शुरू करना चाह रहे हैं। यहाँ पे आपकी कोई हैबिट भी हो सकती है, आदत भी हो सकती है। और अभी तो यही चीज़ माइंड में आ रही है, मतलब आप समझ गए होंगे किस तरीके की एनर्जीज़ हैं। किसी भी चीज़ को लेकर एक एंडिंग बिगनिंग भी मैं कह सकती हूँ किसी लेवल पे रह रही है, या फिर रिफ्रेश करना चाह रहे हैं कुछ चीज़ों को अपनी लाइफ में, नए तरीके से करना चाह रहे हैं, और इसी को ही लेकर थोड़े से क्रिटिकल जजमेंटल आप हो सकते हैं, जो कि एट टाइम ज़रूरी भी होता है, लेकिन टू मच क्रिटिकल ना हो, टू मच जजमेंटल ना हो कि आपको सिर्फ गलत ही गलत दिख रहा है। एट टाइम्स हम खुद को लेके बड़े क्रिटिकल हो जाते हैं, अपनी ही गलतियां देखने लगते हैं, क्रिप करने लगते हैं। कभी-कभी हमें लोगों की सिर्फ गलतियां दिख रही होती हैं, तो ये ज़रूरी होता है। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि जब तक हम अपनी गलतियों को रियलाइज़ नहीं करेंगे हम आगे भी नहीं बढ़ सकते हैं। बट जब हम टू मच क्रिटिसाइज़ करना शुरू कर देते हैं तो फिर हम परेशान होते हैं, तो इस चीज़ का ख्याल रखिएगा। अदरवाइज़ पर्सनल फ्रंट ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए होम वर्ड का कार्ड है और ये कार्ड कहता है take yourself on a date. तो यहाँ पे होम वर्क नहीं है, होम वर्ड है, मतलब आप अपने ऊपर ज़्यादा फोकस करें। हम जब दूसरों की गलतियाँ पॉइंट आउट कर रहे होते हैं तो हम भूल जाते हैं कि भाई हम भी इंसान हैं, हम भी कभी गलती कर सकते हैं। कहते हैं ना, जब हम एक उंगली सामने वाले की तरफ उठाते हैं तो तीन उंगलियां हमारी तरफ होती हैं। तो एक मीनिंग इसका ये हो गया। ओवरऑल के लिए नटशेल में इसका मतलब है कि खुद को प्रायोरिटाइज़ करें। ना तो देखिए आपने खुद के लिए ज़्यादा हार्ड होना है, क्रिटिकल होना है और ना ही you know किसी और को लेकर क्रिटिकल होना है, वो हमने अभी डिस्कस किया, मैंने आपको बताया ही। और कहीं देखिए फिर से कहूँगी ओवरऑल खुद का ख्याल रखें। मोस्ट ऑफ द टाइम्स हम खुद को लेकर भी बड़े हार्ड हो जाते हैं और हम अपना ख्याल नहीं रखते हैं, लोगों के लिए बड़े लविंग केयरिंग होते हैं। तो यहाँ पर take yourself on a date का कार्ड आपको यही मैसेज दे रहा है कि खुद का ख्याल रखें, खुद को प्रायोरिटाइज करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए नेपच्यून का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of green, blue इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था Aries आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Taurus आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द ड्रीमर। द ड्रीमर के लिटरल मीनिंग को देखें तो ख्वाब देखने की बात करता है, कहीं you know एक इमेजिनरी वर्ल्ड में भी रहने की बात करता है और कहीं अपने विजन को भी क्रिएट करने की बात करता है, विजुअलाइजेशन भी करने की बात करता है। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो कुछ ऐसा ही किसी न किसी लेवल पे आप लोगों के लिए स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड रहता हुआ दिख रहा है। यानी कि कुछ के लिए हो सकता है कि जो भी आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में चाहते हैं आप उसी से रिलेटेड विजन बना रहे हैं, और कुछ के लिए हो सकता है कि आप एक ख्वाबों की दुनिया में रह रहे हैं। When I से ख्वाबों की दुनिया में मतलब आपके जो भी प्लान्स हैं, आपके जो भी विजन हैं, वो इतना प्रैक्टिकल नहीं है, रियलिस्टिक नहीं है और कहीं you know आप प्रैक्टिकल रियलिस्टिक स्टेप्स भी नहीं ले रहे हैं। और अगर ऐसा आप भी पाएँ Taurus तो ज़रूर इसको चेक करके करेक्ट करें। ओवरऑल के लिए किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से एक नई बिगिनिंग की भी ये कार्ड बात करता है जो कि आपके प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड रहती हुई दिख रही है। कुछ के लिए नई जॉब हो सकती है, कुछ के लिए नया प्रोजेक्ट हो सकता है, कुछ के लिए नई टीम, कुछ के लिए नई जगह, कुछ के लिए सिंपली नए काम करने का तरीका। अगेन कोई भी नई स्टार्ट इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहती हुई दिख रही है। और हो सकता है कि Taurus आप बहुत ज़्यादा गोइंग विद द फ्लो वाली एनर्जीज में हैं, यानी कि आप बहुत ज़्यादा फ्यूचर की प्लानिंग नहीं कर रहे हैं। पास्ट में जो हुआ आप कहीं उसको भी, उसके ऊपर भी नहीं फोकस करना चाह रहे हैं, जो अभी है उसको आप हंड्रेड परसेंट जीना चाह रहे हैं। और अगर ऐसा है तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि यकीन मानिए अगर हम ऐसा करना शुरू करते हैं हमारी ज़िंदगी बड़ी आसान हो जाएगी। लेकिन हम जितनी भी कोशिश करें हम ना तो पास्ट को पूरी तरीके से छोड़ पाते हैं और ना ही फ्यूचर को छोड़ पाते हैं। तो फिर से कहूँगी, अगर आप ऐसी एनर्जीज़ में हैं बहुत अच्छी बात है, और नहीं है तो कार्ड की तरफ से आप लोगों के लिए एडवाइस है, गाइडेंस है कि ऐसी एनर्जीज़ में ज़रूर रहें, बहुत ज़्यादा फ्यूचर की प्लानिंग ना करें। जो अभी है, जितना है उसी को अच्छे से जिएं, उसमें से जितना आप कर सकते हैं उसको अच्छे से करें और अपने आप जो आप चाहते हैं उसको आप अचीव कर लेंगे।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए टू ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। I don't know इस कार्ड को आप कितना देख पा रहे हैं। इस कार्ड में जो फिगर हैं वो एक रस्सी के ऊपर खड़े हुए हैं और बैलेंस मेंटेन करने की कोशिश कर रहे हैं। हम सब जानते हैं कि भाई अगर कोई रस्सी पे खड़ा हुआ है तो उसके नीचे सॉलिड ग्राउंड नहीं है और मुश्किल है बैलेंस बनाना या खड़े भी रहने, रह पाना। तो कहीं कुछ इस तरीके की ही एनर्जीज आपके पर्सनल फ्रंट में रह रही हैं। अब रीज़न सबके लिए डिफर करेगा, लेकिन ओवरऑल के लिए ये कार्ड कहता है कि एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी उस तरीके से आप नहीं महसूस कर रहे हैं। फिर से कहूँगी पर्सनल फ्रंट के एरिया सबके लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए लव रिलेशनशिप हो सकता है, कुछ के लिए आपकी फैमिली हो सकती है या जो भी आप कर रहे हैं। और ये भी बहुत सारे चांसेस हैं Taurus कि आपने एक से ज़्यादा कामों में, चीज़ों में खुद को इन्वॉल्व किया हुआ है और कहीं सभी चीज़ों पे इस वीक आपको फोकस करना पड़ रहा है और इन्हीं चीज़ों में आप एक बैलेंस मेंटेन करना चाह रहे हैं। सभी चीज़ों को प्रॉपरली आप मैनेज करना चाह रहे हैं। काफ़ी आपकी एनर्जी लग रही है, काफ़ी आपका एफर्ट लग रहा है। कुछ के लिए हो सकता है कि आपको बड़ा मज़ा भी आ रहा है सब चीज़ों को एक साथ मैनेज करना, बैलेंस करना, हर चीज़ में you know involve होके रहना। कुछ के लिए थोड़ा सा हेक्टिक रह सकता है, थोड़ी सी आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये सिर्फ इस वीक की एनर्जीज़ हैं। This is not a negative card, तो कुछ भी नेगेटिव नहीं हो रहा है। It's just that बहुत सारी चीज़ों में आप इन्वॉल्व हैं, बहुत सारी चीज़ों को आप कर रहे हैं और कहीं कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आपको डिसीजन लेना है, चॉइस लेनी है, आप दो चीज़ों के बीच में टू एंड फ्रो हो रहे हैं और अदरवाइज़ भी हो सकता है कि आप दो चीज़ों के बीच में टू एंड फ्रो हो रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है दो फ्रेंड्स हैं तो कभी आपको एक फ्रेंड की बात माननी पड़ रही है, कभी आपको दूसरे की बात माननी पड़ रही है। कुछ के लिए प्रोफेशनल फ्रंट, पर्सनल फ्रंट हो सकता है कि पर्सनल फ्रंट में भी you know चीज़ें बड़ी डिमांडिंग है, आपकी टाइम एंड एनर्जी की ज़रूरत है और प्रोफेशनल फ्रंट में भी चीज़ें काफ़ी डिमांडिंग है, आपको वहाँ पे भी प्रॉपर अपना एफर्ट, टाइम, एनर्जी देना है और दोनों को आप मैनेज कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए जो भी मेरे माइंड में आया मैंने आपको एग्जाम्पल के तौर पे बताया, सबके लिए डिफ़र करेगा, लेकिन इस तरीके की एनर्जीज ब्रॉडर लेवल के लिए आपके पर्सनल फ्रंट के लिए रहती हुई दिख रही हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए विच का कार्ड है और ये कार्ड कहता है justice is coming. I know बहुत सारे लोग बोलेंगे which is a negative word, तो जस्टिस कैसे आ रहा है? कितनी बारी होता है, कितनी बारी नहीं, मैं कहूँगी कि मोस्ट ऑफ the times ही हम लोगों के लिए बड़े अच्छे रहते हैं, लोगों से बड़े you know fair तरीके से रहते हैं, लेकिन इन द प्रोसेस खुद के लिए बड़े अनफेयर हो जाते हैं। तो यहाँ पर एक बैलेंस मेंटेन करना बहुत ज़रूरी होता है। और फिर बाद में हमें लगने भी लगता है कि यार मैंने उसके लिए इतना किया और उसने देखो मेरे प्यार को समझा भी नहीं, मेरी फीलिंग्स को नहीं समझी। तो मुझे ऐसा लगता है कि स्पेसिफिकली रिलेशनशिप में दुख का एक ही कारण होता है जब हम ज़रूरत से ज़्यादा सामने वाले को दे देते हैं। फॉर एग्जांपल अगर सामने वाला ट्वेंटी परसेंट दे रहा है और हमने एट्टी परसेंट दे दिया, आप स्टैम्प पेपर पे मुझसे लिखवा लें, वो रिलेशनशिप कभी भी ठीक से नहीं रहेगा आपकी लाइफ में और आप परेशान ही रहेंगे, दुखी रहेंगे और आप लोगों का रिलेशनशिप पॉजिटिव डायरेक्शन में नहीं जाएगा, ज़्यादा दूर तक नहीं चलेगा। अगर वो ट्वेंटी दे रहे हैं, आप थर्टी दे दें, फोर्टी दे दें तो भी चलेगा, लेकिन अगर वो ट्वेंटी दे रहे हैं, आप एट्टी दे रहे हैं, ख़त्म होगा ही होगा। तो यहाँ पे देखिए जस्टिस is coming का कार्ड एक दो चीज़ों की बात करता है। सबसे पहली चीज़, क्योंकि यहाँ पे विच लिखा हुआ है, you know, खुद के साथ भी फेयर रहें। और मैंने कितनी बारी अपने वीडियोस में कहा है, हमेशा अच्छा अच्छा होना ही अच्छा नहीं होता, और अगर ऐसा होता तो पार्वती माँ का एक रूप काली नहीं होता। कभी-कभी हमें you know negative को ख़त्म करने के लिए थोड़ा सा हार्ड भी होना होता है। तो इस तरीके की एनर्जीज रखने के लिए कार्ड कह रहा है। और अगर आप वाकई में किसी भी तरीके का एक जस्टिस की उम्मीद कर रहे हैं तो इस वीक आपको मिलने के काफ़ी सारे चांसेस हैं। एंड Astrology से आप लोगों के लिए स्कॉर्पियो साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से जो भी समुद्र के रंग होते हैं, सी ग्रीन हो गया, ब्लू कलर हो गया, वो आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था Taurus आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए जेमिनीज आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है the chariot. Chariot का कार्ड Tarot में कहीं मूवमेंट की बात करता है, शिफ्ट की बात करता है, आगे बढ़ने की बात करता है। अब देखिए जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि इस वीक आप ट्रैवल कर रहे हैं या फिर ट्रैवल रिलेटेड प्लानिंग रह रही है। कुछ के लिए हो सकता है कि पीछे किसी भी चीज़ में बहुत स्टक महसूस कर रहे थे, अटका हुआ महसूस कर रहे थे, इस वीक कहीं उसमें से बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं। और अगर ओवरऑल के लिए देखें तो कहीं इस वीक ग्रोथ प्रोग्रेस या तो आपके प्रोफेशनल फ्रंट में हो रही है या फिर आप उस पर फोकस कर रहे हैं बहुत कॉन्फिडेंटली, बहुत एसर्टिवली, चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेकर अपने गोल, अपने मकसद के लिए जो भी एक्शन इनिशिएटिव्स रिक्वायर्ड हैं आप वो लेते हुए दिख रहे हैं। तो फिर से मैं कहूँगी ओवरऑल के लिए ग्रोथ और प्रोग्रेस ही ये कार्ड रिप्रेजेंट करता है, कहीं सक्सेस विक्ट्री ये कार्ड रिप्रेजेंट करता है और इसी से ही रिलेटेड चीज़ें आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहती हुई दिख रही हैं। पीछे किसी भी चीज़ के लिए बहुत एफर्ट कर रहे थे, बहुत मेहनत कर रहे थे, इस वीक एक पॉजिटिव आउटकम आपको मिल सकता है, या फिर जिस भी चीज़ के लिए आप इस वीक एफर्ट कर रहे हैं उसमें आपको सक्सेस विक्ट्री डेफिनेटली मिलेगी। तो ऑल इन ऑल ये वीक काफ़ी अच्छा आप लोगों के लिए जाता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए यहाँ पर पेज ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड सबसे पहली चीज़ इमेच्योर एनर्जीज़ की बात करता है। तो इस वीक या तो आपकी जेमिनीज बहुत एक इमेच्योर एनर्जीज़ हैं या फिर आपके पर्सनल फ्रंट में कोई इमेच्योर इंसान है, वो बहुत ही बचकाने तरीके से चीज़ों को डील कर रहे हैं। और अगर आपकी हैं तो बहुत क्यूरियस बहुत सारी चीज़ों को लेकर जानने के लिए हो रहे हैं। और जेमिनीज आप लोग वैसे भी क्यूरियस रहते हैं नई नई चीज़ों को एक्सप्लोर करने के लिए, तो कहीं उसी तरीके की एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं।
एंड इन the process थोड़े से ब्लंट, थोड़े से स्ट्रेट फॉरवर्ड अपनी कम्युनिकेशन में रहते हुए दिख रहे हैं, थोड़े से डिफेंसिव होते हुए दिख रहे हैं। होता है ना कभी-कभी सामने वाले ने इतना कुछ कहा नहीं, लेकिन हमने एकदम से तपाक से उनको जवाब दिया और उनको बुरा लग गया और फिर आर्ग्यूमेंट हो गई और फिर खाम खा का एक you know आपस में रिफ्ट आ गई। तो मैं ये नहीं कह रही कि लिटरली आप लोगों के बीच में रिफ्ट आ जाएगी, ये मैं एक कॉमन सा सिनेरियो बता रही हूँ। तो यहाँ पर ये कार्ड सिर्फ कहता है कि आप थोड़ा सा you know बिना सोचे समझे कुछ भी बोल सकते हैं और आपका कम्युनिकेशन ब्लंट हो सकता है, आप थोड़े से फिर से मैं कहूँगी डिफेंसिव हो सकते हैं और इसी वजह से एक इरिटेशन, एक फ्रस्ट्रेशन रह सकती है। किसी मैसेज, ईमेल, फ़ोन कॉल का वेट कर रहे हैं तो वो डिले हो सकता है और अगर मिलेगा भी तो आपको वो एक हैप्पीनेस, वो एक जॉय नहीं देता हुआ दिख रहा है। तो पर्सनल फ्रंट में थोड़ा सा ख्याल रखें कि आप ओवर लॉजिकल ना हो चीज़ों को लेकर, ओवर माइंड से चीज़ों को ना डील करें। एक हार्ट और माइंड का बैलेंस इस वीक स्पेसिफिकली पर्सनल फ्रंट में आप ज़रूर करें। और देखिए स्ट्रेट फॉरवर्ड हो रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन इतना ज़्यादा ब्लंट ना हो जाए कि सामने वाले को हर्ट हो जाए और फिर बाद में आपको भी बुरा लगे। क्योंकि जब हम किसी को कुछ भी गलत बोल देते हैं, गलत भी नहीं मैं कहूँगी, तपाक से उनके मुंह में जवाब दे देते हैं ना, तो फिर हमें बाद में बुरा लगता है कि खाम खा हमने ऐसे क्यों कहा, ना कहते तो इशू ना होता, या फिर हम खुद ही you know बुरा फील करने लगते हैं कि उनको हर्ट ना हो गया हो। तो थोड़ा सा पहले से ख्याल रखें। एंड इन जनरल यहाँ पर गाइडेंस है आप लोगों के लिए लेवेंडर का कार्ड है और ये कार्ड कहते हैं सराउंड योरसेल्फ विद लव। तो देखिए जो मैं आपको अभी कह रही थी वही गाइडेंस का कार्ड भी आपको मैसेज दे रहा है और स्पेसिफिकली ये पर्सनल फ्रंट के लिए ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है, कुछ के लिए प्रोफेशनल फ्रंट भी हो सकता है कि आप ना बहुत जो भी लोग आपको लव करते हैं, जो आपको स्पेशल फील कराते हैं, उनके साथ रहें, क्योंकि इस वीक जैसे अभी मैंने बताया बहुत लॉजिकल हो रहे हैं। ऐसे में अगर आप ऐसे लोगों के साथ रहे तो फिर इरिटेशन, फ्रस्ट्रेशन आपको ज़्यादा होगी। और अगर ऐसे लोगों के साथ अपने आप को सराउंड करेंगे जो आपको बहुत प्यार करते हैं, आपकी छोटी-मोटी मिस्टेक्स को नज़रअंदाज कर देते हैं या फिर प्यार से आपको समझाते हैं कि देखो भाई ऐसे नहीं ऐसे कर लो, तो ऐसे लोगों के साथ आप ज़्यादा इस वीक कनेक्ट करें या फिर उनके साथ ज़्यादा रहें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए सेजिटेरियस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैंसेरियंस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं।
तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है फोर ऑफ वॉन्ड्स और ये कार्ड कहीं फन, मज़ा, मस्ती, एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट की बात करता है और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। अब सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस सब कैंसेरियंस के लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि आपके वर्क प्लेस पे ज़्यादा मीटिंग्स हो रही हैं और ये मीटिंग्स किसी रेस्टोरेंट में, खाने पीने वाली जगह में हो रही हैं या फिर बहुत अच्छी लोकेशन में हो रही हैं जहाँ पे आप अपने कोलीग्स, कोवर्कर्स के साथ बहुत ज़्यादा इंटरेक्ट कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि जो भी प्रोजेक्ट पे आप काम कर रहे हैं उसमें बाकी लोगों के साथ आप टीम वर्क में काम कर रहे हैं, बहुत अच्छा आप लोगों के बीच में एक कोऑर्डिनेशन है, आप लोगों के गोल्स अलाइन हैं और इस चीज़ को आप बहुत इंजॉय कर रहे हैं। कहीं ये कार्ड पॉजिटिव चेंजेस की बात करता है तो कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि change of job, change of place या फिर किसी भी तरीके के चेंजेस आप चाह रहे हैं और अगर ऐसा है तो आपको एक पॉजिटिव रिस्पांस एक्सटर्नल फ्रंट से मिलता हुआ दिख रहा है, यानी कि आपकी सिचुएशन सर्कमस्टांसेस में मिलता हुआ दिख रहा है। और अगर चाह नहीं रहे हैं तो कुछ के लिए हो सकता है रियलिटी में हो ही रहा है। तो देखिए ओवरऑल के लिए बहुत एक ब्यूटीफुल एनर्जीज आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहती हुई दिख रही हैं, जहां पर आप अकेले नहीं हैं, आपके साथ और भी लोग हैं और जो भी कर रहे हैं कहीं बहुत एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट रह रहा है और फन, मज़ा मस्ती रह रही है, यानी कि आप इंजॉय करते हुए दिख रहे हैं। एक स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी भी कहीं आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए थ्री ऑफ कप्स का कार्ड है। क्या बात है कैंसेरियंस, पूरा हफ्ता चाहे वो प्रोफेशनल फ्रंट हो या पर्सनल फ्रंट हो, एक सेलिब्रेशन, एक फन, मज़ा मस्ती वाली एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं, क्योंकि पर्सनल फ्रंट के लिए थ्री ऑफ कप्स का कार्ड भी कहीं सेलिब्रेशन, गेट टुगेदर, रियूनियन की बात करता है। अब ये जनरल रीडिंग है तो कुछ कैंसेरियंस के लिए हो सकता है कि आपके घर पे या पर्सनल फ्रंट में बहुत बड़ी कोई गैदरिंग है, जैसे कि आपके किसी loved one, close one, family member की शादी है या शादी से रिलेटेड प्लानिंग है या आपकी खुद की शादी से रिलेटेड बातचीत चल रही है, हो रही है, या फिर बहुत ज़्यादा अगेन मैं कहूँगी प्लानिंग चल रही है, एक तैयारी चल रही है, आप बहुत उसमें इन्वॉल्व हैं। और कुछ के लिए छोटा मोटा कोई गेट टुगेदर हो सकता है या फिर रीयूनियन फ्रेंड्स के साथ या फैमिली मेम्बर्स के साथ रह सकता है। तो देखिए जो भी हो रहा है कहीं एक ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग वाली एनर्जीज आपके पर्सनल फ्रंट में रह रही हैं। और अगर ये सब चीज़ें नहीं हो रही हैं तो हो सकता है कि आप अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ ज़्यादा इंटरेक्ट कर रहे हैं, कनेक्ट कर रहे हैं, आप लोग डिनर पे ज़्यादा जा रहे हैं या लंच पे ज़्यादा जा रहे हैं, कॉफ़ी पे ज़्यादा जा रहे हैं, या फिर आपके फ्रेंड्स जो हैं आप उनसे ज़्यादा कनेक्ट कर रहे हैं। तो देखिए ये कार्ड कहीं ज़्यादा सोशलाइज भी करने की बात करता है। हो सकता है इस हफ्ते बैक टू बैक पार्टीज़ हैं, बैक टू बैक आपको कहीं ना कहीं किसी ना किसी सेलिब्रेशन या फिर गेट टुगेदर, रियूनियन, गैदरिंग में जाना पड़ रहा है।
और बहुत सारे लोगों से आप इंटरैक्ट कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं। तो यस, ओवरऑल ये हफ्ता ही आपका लोगों के बीच में, लोगों से कनेक्ट करते हुए, लोगों से इंटरैक्ट करते हुए एक फ़न मज़ा मस्ती में रहता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल यहाँ पर गाइडेंस है आप लोगों के लिए ट्री का कार्ड है और ये कार्ड कहता है let them go. अब देखिए, हमने देखा कि बहुत सारे लोगों के बीच में हैं, बहुत you know आप लोगों से कनेक्ट कर रहे हैं, ज़्यादा सोशलाइज कर रहे हैं। ऐसे में होता है ना, कुछ लोग कहीं आपसे नाराज़ होते हैं या फिर उनके साथ आपकी इतनी अच्छी नहीं बॉन्डिंग होती है या आपस में कोई बात हो जाती है, तो जो भी हो, यहाँ पर ये कार्ड कहता है कि जो चीज़ आपको सर्व नहीं करती है, आपने उसको let go करना है, आपने उसको टाइटली नहीं पकड़ कर बैठना है, कहीं गोइंग विद the flow वाली एनर्जीज में आपने रहना है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए वीनस ग्रह का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल ब्राइट शेड्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लियोज आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है किंग ऑफ पेंटिकल्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में कहीं मनी, पैसा, फाइनेंसेस पे ज़्यादा फोकस रहता हुआ दिख रहा है। कितनी बार ये होता है ना कि बैक ऑफ the mind में तो ऑब्वियसली हम प्रॉफिट ही चाह रहे होते हैं और हमारे काम करने का मकसद भी प्रॉफिट होता है, फाइनेंशियल गेन होता है इनफैक्ट मैं कहूँगी, लेकिन हमारा फोकस, हमारा अटेंशन इतना ज़्यादा उस पर नहीं हो रहा होता है, हम अपने काम पे ज़्यादा फोकस कर रहे होते हैं। और इस वीक काम पे फोकस करने के साथ साथ कहीं मनी, पैसा, फाइनेंसेस आपके माइंड में ज़्यादा रहते हुए दिख रहे हैं, यानी कि कितना आपको प्रॉफिट होगा या फिर आप क्या करें जिससे कि आपका प्रॉफिट मैक्सिमाइज हो। ये मैं आपको सिर्फ जो मेरे माइंड में आ रहा है वो बता रही हूँ। कहीं फाइनेंशियल सिक्योरिटी, स्टेबिलिटी आपके लिए काफ़ी अहम रहती हुई दिख रही है। कुछ के लिए हो सकता है कि मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों की तरफ से एक गेन, एक फ़ायदा आपको हो रहा है। अब देखिए ये जनरल रीडिंग है, ये गेन फ़ायदा भी सब लियोस के लिए डिफ़र करेगा। फॉर एग्जांपल you know आपकी पेमेंट बहुत टाइम से नहीं आ रही थी, इस वीक आपको अपनी पेमेंट मिल गई, या फिर आपने जितना प्रॉफिट सोचा था उससे थोड़ा सा ज़्यादा हो रहा है, या किसी से उधारी ली हुई थी और वो पैसे नहीं दे रहे थे, इस वीक वो आपको पैसे वापस दे रहे हैं। मैं ये नहीं कह रही कि ऐसा हो रहा है, बट इस तरीके से एक फाइनेंशियल मटेरियलिस्टिक गेन आपको हो सकता है। और अगर नहीं हो रहा है तो कहीं कैसे आपको गेन हो, कैसे फ़ायदा हो, कैसे एक फाइनेंशियल स्टेबिलिटी सिक्योरिटी आए, आप उस पर फोकस करते हुए दिख रहे हैं। ऑल इन ऑल ये वीक ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है क्योंकि यहाँ पे किंग का कार्ड है। तो कुछ लियोज के लिए भी हो सकता है कि कोई मेल जो बहुत प्रैक्टिकल है, रियलिस्टिक है, या फिर फीमेल भी हो सकती हैं जिनकी मैस्कुलिन एनर्जीज हैं, उनके साथ आपकी ज़्यादा इंटरेक्शन हो रही है, बातचीत हो रही है, किसी भी टॉपिक पे हो सकती है, लेकिन मनी, पैसा, फाइनेंसेस से रिलेटेड बातचीत ज़्यादा होती हुई दिख रही है।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए थ्री ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहीं हर्ट की बात करता है, पेन की बात करता है, किसी लेवल पे तकलीफ होने की बात करता है। अब देखिए, इन सब चीज़ों को सुन के आपने बिल्कुल परेशान नहीं होना, क्योंकि आपकी पूरी ज़िंदगी की रीडिंग नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ इस वीक की रीडिंग है। और Weekly रीडिंग में बहुत बड़े मसले नहीं होते हैं, छोटी-छोटी सी चीज़ें जो हमें रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हर्ट कर जाती हैं, कभी थोड़ा ज़्यादा हर्ट कर जाती हैं, उसको ये ज़्यादा कार्ड रिप्रेजेंट करता है, स्पेशली Weekly रीडिंग में। तो हो सकता है जिस तरीके से आपने ये वीक प्लान किया उस तरीके से नहीं चल रहा है, किसी खास इंसान से कोई खास उम्मीद थी, उनकी तरफ से वैसा आपको रिस्पांस नहीं मिल रहा है, या फिर आप बहुत सेंसिटिव हो रहे हैं, आपके लव्ड वन की बातें आपको थोड़ी हर्ट हो रही हैं, थोड़ी सी बुरी लग रही हैं। तो जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आ रही हैं मैं आपको कह रही हूँ, सब लियोज़ के लिए different situations, different circumstances, different scenarios रहेंगे। ओवरऑल पर्सनल फ्रंट उतना ग्रेट नहीं जाता हुआ दिख रहा। यहाँ पर मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि कुछ चीज़ें आपको हर्ट कर रही हैं, कुछ चीज़ें आपको बुरी लग रही हैं, कुछ चीज़ों में आपको ये लग रहा है कि भाई ये तो फेयर नहीं है, ये तो जस्टिस नहीं है, ये आपके साथ ठीक नहीं हो रहा है। और ये लाइफ है, हमेशा ही हमारे हिसाब से चीज़ें नहीं चलती हैं। और जब हम इस चीज़ को समझ जाते हैं तो जब हमारे हिसाब से चीज़ें नहीं चल रही होती हैं तो बियॉन्ड द पॉइंट हम परेशान नहीं होते हैं। मैं हमेशा कहती हूँ कि देखिए, तकलीफ़ को अगर हम परसेंटेज के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, फॉर एग्जांपल कोई भी चीज़ हमें बुरी लग रही है, अगर हमें वो 50% बुरी लग रही है तो उसको लेकर हमारी सेल्फ टॉक क्या रहती है, हम किस तरीके से उसे डील करते हैं, डिपेंड करता है कि वो तकलीफ़ हमारी 50% से 70%, 80%, 100% होती है या फिर वो 50% से कम होकर 40%, 30%, 20% होती है। तो ये हमारे हाथ में ज़रूर होता है। इस चीज़ का ख्याल रखें, पॉजिटिव सेल्फ टॉक करें, थोड़ा सा इमोशनली मेंटली स्ट्रांग बने, और अगर ऐसा करेंगे तो आपकी जो अगर 50% की तकलीफ़ है वो 40, 30, 20% हो जाएगी। और अगर आपकी सेल्फ टॉक नेगेटिव रही, छोटी-छोटी सी बातों को आपने दिल पे लगाया, तो अगर 50% तकलीफ़ है आपकी 60, 70, 80, 100 हो जाएगी। तो ये देखिए आपके ऊपर ही डिपेंड करेगा। एंड इन जनरल यहाँ पर गाइडेंस है आप लोगों के लिए लाइब्रेरी का कार्ड है और ये कार्ड कहता है take control of your own narrative. तो देखिए मोस्ट ऑफ द टाइम्स ना हम खुद को ही नेगेटिव बोल रहे होते हैं। जो मैंने अभी आपको बताया कि आपकी सेल्फ टॉक आपके साथ कैसी चल रही है। जब हम बोलते हैं यार ये तो मैं नहीं कर सकती हूँ, ये तो पॉसिबल ही नहीं है, या मेरी तो किस्मत ही ख़राब है, मेरे साथ तो हमेशा ही गलत होता है, तो फिर हम इसी तरीके की चीज़ें यूनिवर्स से अट्रैक्ट करने लगते हैं। बहुत क्लियरली इस कार्ड में लिखा हुआ है take control of your own narrative, मतलब आप खुद के साथ क्या सेल्फ टॉक कर रहे हैं उसका आपने बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है, क्योंकि अगर आप ही ये मानने लग जाएंगे कि भाई आपके साथ कुछ अच्छा हो ही नहीं सकता, तो यकीन मानिए नहीं ही होगा अच्छा।
और साथ ही साथ अगर आप खुद को नहीं प्रायोरिटाइज करेंगे, खुद को नहीं अहमियत देंगे तो दूसरा कभी भी नहीं देगा। इन चीज़ों का ख्याल रखें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Leo साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से all shades of yellow and orange इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा संडे। और देखिए आपका साइन Leo है, आपके लिए ज़ोडिएक भी Leo का आया है। अगेन ये कार्ड भी इसी चीज़ को कंफर्म करता है कि अपने ऊपर गर्व करें और अपने आप को प्रायोरिटाइज करें। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है तो ज़रूर मुझे, मुझे नीचे कमेंट सेक्शन पर बताएं। चलिए वो गोज़ आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है एस ऑफ वॉन्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके की नई बिगनिंग रह सकती है। अब देखिए जनरल रीडिंग है तो नई बिगनिंग सबके लिए डिफर करेगी। कुछ के लिए सिंपली नए काम करने का तरीका हो सकता है, कुछ के लिए नई जॉब, नया प्रोजेक्ट, नई टीम, नई जगह या फिर नया कोई कोवर्कर आपके प्रोफेशनल फ्रंट में आ रहा है। तो देखिए किसी भी लेवल पे फिर से कहूँगी नई बिगनिंग रहती हुई दिख रही है और कहीं ये नई बिगनिंग एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट लाती हुई दिख रही है। आप बहुत एक you know high energy में रहते हुए दिख रहे हैं, एक जोश, एक उमंग रहता हुआ दिख रहा है। इनफैक्ट मैं ये भी कह सकती हूँ नई उमंग, नया जोश, नई उम्मीद भी इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह रही है। तो ओवरऑल बहुत अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। लेकिन अगर थोड़ा सा भी आपने पुरानी जो भी चीज़ें आपको सर्व नहीं कर रही हैं उनको एंड नहीं किया, उनको आपने क्लिंग किया, तो फिर जो नई बिगनिंग आपकी लाइफ में हो सकती है, जो एक अच्छी चीज़ें आपकी लाइफ में आ सकती हैं, उनको आप ब्लॉक करेंगे। तो ख़ास आपने ख्याल रखना है कि आपने एक लेटिंग गो और होल्डिंग ऑन वाली एनर्जीज में रहना रहना है। यहाँ पे जो चीज़ें अगेन मैं कहूँगी आपको सर्व नहीं कर रही हैं उनके साथ लेटिंग गो वाली एनर्जीज में रहना है और जो चीज़ें आपको लगता है ग्रोथ प्रोग्रेस ला सकती हैं उनको होल्ड ऑन करना है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए किंग ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। तो देखिए दोनों ही फ्रंट्स में एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट रह रहा है। फिर से कहूँगी हाई एनर्जी लेवल्स हैं, बहुत एक डेयरिंग, बहुत एक बोल्ड, बहुत एक करेजियस वाली एनर्जीज भी रहती हुई दिख रही हैं, जहाँ पे आप अपने गोल मकसद को अपने सामने रखते हुए जो भी एक्शन इनिशिएटिव्स रिक्वायर्ड हैं दोनों ही फ्रंट्स में आप बहुत ही बिंदास होकर लेते हुए दिख रहे हैं। फिर से रिपीट करूंगी कि प्रोफेशनल फ्रंट में नए सिरे से करना चाह रहे हैं और पर्सनल फ्रंट में जो है उसी को ही कैसे आप you know maximise करें, कैसे आप बेहतर करें, कैसे चीज़ों को इम्प्रूव करें, उस पर फोकस कर रहे हैं। क्योंकि यहाँ पे किंग का कार्ड है तो कुछ के लिए हो सकता है कोई मेल फिगर या फिर फीमेल जिनकी मैस्कुलिन एनर्जीज हैं उनके साथ आपकी ज़्यादा इंटरेक्शन हो रही है, बातचीत हो रही है। हो सकता है कि वो किसी चीज़ के लिए आपको बहुत ज़्यादा मोटिवेट कर रहे हैं या फिर आप उनको बहुत ज़्यादा किसी चीज़ के लिए मोटिवेट कर रहे हैं। तो जो भी हो, कहीं you know आप खुश रहते हुए दिख रहे हैं, आप हैप्पी रहते हुए दिख रहे हैं, अपने गोल अपने मकसद को लेकर बहुत एनर्जेटिक, बहुत मोटिवेटेड रहते हुए दिख रहे हैं। और फिर से कहूँगी जो भी एक्शन इनिशिएटिव्स रिक्वायर्ड हैं लेते हुए दिख रहे हैं। और कहीं you know out of the way भी जाके चीज़ों को करना पड़े, रिस्क लेना पड़े और मैच्योर रिस्क ही आप ले रहे हैं। कहीं एक होता है ना बेवकूफ़ाना वाला रिस्क जिसमें हमें पता होता है कि हम फेल हो सकते हैं, हम परेशान हो सकते हैं, वैसा रिस्क आप नहीं ले रहे हैं। फिर से कहूँगी बहुत मैच्योर तरीके का रिस्क भी अगर आपको लेना पड़े वो भी लेने के लिए आप रेडी रहते हुए दिख रहे हैं। तो ओवरऑल ये वीक काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल यहाँ पर गाइडेंस से आप लोगों के लिए विंग्स का कार्ड है। तो देखिए जो दोनों फ्रंट्स की एनर्जीज हैं उनको और ज़्यादा ये कार्ड कंफर्म कर रहा है, उड़ान भरने के लिए आपको एडवाइस कर रहा है। और बहुत सारे चांसेस हैं कि आप ये उड़ा ये उड़ान खुद से ही भरना चाह रहे हैं, भर भी रहे हैं, लेकिन फिर भी कोई भी चीज़ अगर आपको रोक रही है, होल्ड बैक कर रही है, तो उसको अपने आप को रोकने ना दें। बिंदास होके अपनी विशेज़, अपनी डिज़ायर्स की तरफ आगे बढ़ें। एंड देखिए सारे ही कार्ड्स बहुत हाई एनर्जी लेवल्स की बात करते हैं। ऐसे में क्या होता है ना कि हम ऑफ the ground हो जाते हैं, हम कहीं रियलिटी से टच खो देते हैं, हम बहुत ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंट हो जाते हैं। अगर ऐसा आप पाएँ तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि कहते हैं ना over confidence leads to destruction. जहाँ you know confidence बहुत ज़रूरी होता है खुद पे, अपने गोल, अपने मकसद पे, उसको अचीव करने के लिए, वहीं ओवर कॉन्फिडेंस कहीं चीज़ों को बिल्कुल बिगाड़ देता है। तो कॉन्फिडेंस ज़रूर रखें, लेकिन ओवर कॉन्फिडेंट हो रहे हैं तो उसको ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Cancer साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से वाइट कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेगा एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे। तो ये था वर्गोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए लिब्रास आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है एट ऑफ सोर्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से एक होपलेस हेल्पलेस वाली एनर्जीज आप महसूस कर सकते हैं। अब देखिए इस चीज़ को सुन के परेशान नहीं होना है, क्योंकि आपकी पूरी ज़िंदगी की रीडिंग नहीं है, सिर्फ और सिर्फ इस वीक की रीडिंग है। और Weekly रीडिंग में छोटी-मोटी चीज़ें होती हैं, बड़ी चीज़ें नहीं होती हैं। और यहाँ पर ये कार्ड कहता है कि जो भी काम आप कर रहे हैं कहीं एक स्मूथ गोइंग आपको नहीं मिलती हुई दिख रही है।
अगर आप इस कार्ड को देख पा रहे हैं तो ये फिगर घर से बाहर या जिस भी जगह पे है उससे बाहर निकलना चाह रही हैं और सामने सोर्ड है, यानी कि किसी भी तरीके की एक ऑब्स्टिकल, किसी भी तरीके की रुकावट आप फेस कर सकते हैं। और इसी वजह से या फिर अदरवाइज़ भी एक कन्फ्यूजन रह सकती है जहाँ पे आपको ऐसे लग सकता है कि भाई क्लैरिटी ही नहीं मिल रही है, आखिर आपको इस सिचुएशन में क्या करना चाहिए, क्या आपका नेक्स्ट स्टेप होना चाहिए। तो देखिए, जब ऐसी सी सिचुएशन हो ना तो हमें थोड़ा सा पॉज ले लेना चाहिए और कोई भी बड़ा एक्शन इनिशिएटिव नहीं लेना चाहिए, डिसीजन चॉइस नहीं लेनी चाहिए। हमें उस समय को गुजर जाने देना चाहिए ताकि you know जब हम बहुत क्लियर हों तभी हम आगे बढ़ें। अंधेरे में अगर आप चीज़ों को ढूंढने की कोशिश करेंगे जहाँ पर आपको कुछ दिखाई नहीं दे रहा तो आपको ठोकर तो लगेगी लगेगी। लाइट के आने का थोड़ा सा इंतज़ार कर लें और यही आप लोगों के लिए इस वीक के लिए भी स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट के लिए गाइडेंस है, मैसेज है। फिर से कहूँगी कि अगर नहीं ही दिख रहा है, नहीं ही समझ में आ रहा है तो you know action लेने की बजाय अगर थोड़ा सा आप रुक जाते हैं तो ज़्यादा बेटर रहेगा। थोड़ा सा आप विड्रॉ कर लेते हैं, बैक सीट ले लेते हैं, ज़्यादा रहेगा, क्योंकि गलत एक्शन, गलत चॉइस लेने से बेहतर होता है कि हम थोड़ा सा you know pause कर लें, अच्छे से चीज़ों को समझें और फिर लें। एक्शन ज़रूर लें, इनिशिएटिव ज़रूर लें, डिसीजन ज़रूर लें, लेकिन जब कंफ्यूज हैं तो उस स्टेट ऑफ माइंड में ना लें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए किंग ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है। तो देखिए, दोनों ही फ्रंट्स के लिए सोर्ड्स के कार्ड्स हैं। प्रोफेशनल में मैंने बताया कि थोड़ा सा इश्यूज मसले रह सकते हैं, लेकिन पर्सनल में कहीं बहुत क्लियर आप होते हुए दिख रहे हैं या फिर कैसे क्लैरिटी आए उस पर फोकस कर रहे हैं और by the end of the week आप काफ़ी क्लियर हो जाएंगे। बहुत लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं, माइंड से चलते हुए दिख रहे हैं और कहीं दोनों ही फ्रंट्स में आपको ऐसे लग सकता है इस वीक कि भाई इमोशनल नहीं होना है, सेंटिमेंटल नहीं होना है। ये इमोशनल होके ना बहुत नुकसान होता है, तो कहीं माइंड से चीज़ों को डील करना है, एक डिटैचमेंट रखनी है, बहुत ज़्यादा चीज़ों में इन्वॉल्व नहीं होना है। जो भी चाहते हैं उसके लिए एक स्ट्रेटजी बनाते हुए दिख रहे हैं, प्लानिंग करते हुए दिख रहे हैं और अपनी अथॉरिटी भी मेंटेन करते हुए दिख रहे हैं। पीछे अगर आपको ऐसे लग रहा था कि भाई किसी ने आपके टाइम की या आपकी उतनी रिस्पेक्ट नहीं करी, आपको उतनी वैल्यू नहीं करी, तो इस वीक आपको ऐसे लग सकता है कि बस बहुत हो गया, मुझे ना आ, अपनी वैल्यू खुद से करनी है, मुझे सबसे पहले अपने टाइम की रिस्पेक्ट करनी है। अगर ऐसा आप नहीं समझ पा रहे हैं, रियलाइज़ कर पा रहे हैं, तो ये कार्ड आपको मैसेज दे रहा है कि जब तक आप खुद की रिस्पेक्ट नहीं करेंगे, जब तक आप खुद को वैल्यू नहीं करेंगे, यकीन मानिए बाहर वाला या दूसरा इंसान आपको वैल्यू नहीं करेगा, आपकी रिस्पेक्ट नहीं करेगा। तो इस चीज़ का तो ख्याल रखें ही रखें, बट कार्ड के हिसाब से कहीं सेल्फ रिस्पेक्ट या फिर सेल्फ बहुत आपके लिए अहम रहता हुआ दिख रहा है। आप एक अथॉरिटी मेंटेन करना चाह रहे हैं जो भी आप कर रहे हैं, जिस भी पर्सनल एरिया पे आप फोकस कर रहे हैं। एंड इन जनरल यहाँ पर गाइडेंस से आप लोगों के लिए फीस्ट का कार्ड है और ये कार्ड कहते हैं slow down and celebrate yourself. और देखिए यही मैंने आपको कहा भी था प्रोफेशनल फ्रंट के लिए, तो ओवरऑल ही इस वीक के लिए आपके लिए गाइडेंस है कि इम्पल्सिव होके जल्दबाजी में कोई भी काम ना करें, थोड़ा सा स्लो डाउन करें, थोड़ा सा पॉज करें। और जब काम नहीं बन रहे होते ना, यकीन मानिए कुछ समय के लिए जब आप उनको छोड़ देते हैं ना और मज़ा मस्ती करने लगते हैं तो फिर कहीं आप चीज़ों को बेहतर करते हैं। क्योंकि क्या होता है ना, जब हमारा काम नहीं बन रहा और हम एफर्ट करते जा रहे हैं तो कहीं ना कहीं हमें सक्सेस नहीं मिल रहा और हमारा माइंड नेगेटिव एनर्जी में वाइब्रेट करना शुरू कर देता है। हमारा सबकॉन्शियस माइंड कहीं समझने लगता है कि शायद नहीं होगा। और जब हम पॉज करके फन मज़ा मस्ती करते हैं तो हमारी एनर्जीज चेंज होती हैं, हमारी वाइब्रेशंस चेंज होती हैं और फिर जब उस वाइब्रेशन से, उस एनर्जी से हम चीज़ों को करते हैं तो हमें पॉजिटिव रिजल्ट मिलते हैं। तो मैंने आपको लॉजिक भी समझा दिया क्यों ये कार्ड आपको कह रहा है कि थोड़ा सा फन मज़ा मस्ती करें, क्योंकि देखिए आपके कार्ड्स के हिसाब से बहुत आप डिसिप्लिन मेंटेन कर रहे हैं, बहुत राइट एंड रॉन्ग में चल रहे हैं, बहुत ज़्यादा टेक्निकली चीज़ों को करना चाह रहे हैं। मैंने ऐसे टेक्निकली मतलब आप दिल की इतनी नहीं सुन रहे हैं, आप दिमाग से ज़्यादा चल रहे हैं। तो मैं ये नहीं कह रही कि आप पूरा दिल से सुनें, क्योंकि मुझे लगता है ना तो पूरा दिल की सुननी चाहिए ना पूरा दिमाग की सुननी चाहिए, एक बैलेंस मेंटेन करना चाहिए और दिल और दिमाग का बैलेंस रखते हुए चीज़ों को करना चाहिए, तो इसका ख्याल ज़रूर रखें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Virgo साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से बेज एंड ब्राउन कलर्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था लिब्रास आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए स्कॉर्पियोस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है नाइन ऑफ सोर्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में किसी खास चीज़ को लेकर या फिर ओवरऑल ही एक फ़िक्र, एक चिंता आपको परेशान कर रही है। अब देखिए ये फ़िक्र, ये चिंता का रीज़न सब स्कॉर्पियोस के लिए डिफर करेगा, लेकिन ये मैं आपको ज़रूर बोलूँगी कि चिंता चिता के समान होती है और जब तक हम चिंता करते रहते हैं हम कहीं उसी नेगेटिव एनर्जी में वाइब्रेट करते रहते हैं और उसमें से हम निकल ही नहीं पाते हैं और ज़्यादा इस चिंता को हम बढ़ाते हैं। मुझे ऐसा लगता है कि अगर you know fifty percent एक चिंता हमारे मन में रह रही है किसी चीज़ के लिए और हम जब उसी पे ही फोकस करते रहते हैं तो ये फिफ्टी परसेंट चिंता सिक्सटी परसेंट होती है, सेवेंटी परसेंट होती है, एट्टी परसेंट होती है। फिर अगर हम और ज़्यादा फोकस करते हैं तो ये और ज़्यादा बढ़ती जाती है। लेकिन थोड़ा सा भी हम पॉज करके अपने मन को इस चीज़ से हटाने की कोशिश करते हैं, हटाते हैं और इसका क्या सल्यूशन है, कैसे हम इसको सॉल्व कर सकते हैं, उस पर फोकस करते हैं, कहीं अपनी सेल्फ टॉक को ऑब्जर्व करते हैं, नेगेटिव थॉट्स को पॉजिटिव थॉट्स के साथ रिप्लेस करते हैं, तो ये हमारी चिंता जो 50% पे है वो 40 होती है, फिर 30, 20, 10 और 0 हो जाती है। तो देखिए इस चीज़ का ख्याल रखें कि चिंता को आप कितना बढ़ा रहे हैं और कितना घटा रहे हैं, ये एक्चुअली में आपके हाथ में है। कुछ चीज़ें हैं आप जो मर्ज़ी कर लें, आप नहीं उनको चेंज कर सकते हैं। उनके बारे में चिंता करना मतलब खुद को टॉर्चर करना। तो थोड़ा सा इस वीक पॉज करके ये भी समझने की कोशिश करें कि जिस चीज़ को लेकर आपको चिंता हो रही है, आप एक्चुअली में कुछ इसके लिए कर सकते हैं। अगर जवाब आता है हाँ जी कर सकते हैं, तो अपना 100% दे दें, करें, और बियॉन्ड द पॉइंट आउटकम या रिजल्ट के ऊपर ना फोकस करें, वो यूनिवर्स पे छोड़ दें। और अगर अंदर से जवाब आता है कि कुछ भी नहीं कर सकते हैं, तो अपना मन ध्यान उधर से हटा लें और बोलें जो होगा देखी जाएगी। यूनिवर्स है ना, जिन गॉड को मानते हैं उनका ध्यान करें और बोलें बस आपके सहारे और आपको सौंपा, जो आप करोगे करोगे वो ठीक है, वही मेरे लिए बेस्ट है। एंड यकीन मानिए ऐसी सेल्फ टॉक आप खुद से करके देखें, आप इतना अच्छा फील करेंगे ना, और बड़े से बड़ी चिंता में भी आप रिलैक्स्ड हो जाएंगे। तो इस चीज़ को ज़रूर आप इस वीक अप्लाई करें, क्योंकि अगर ऐसा आपने नहीं किया तो फिर आप और ज़्यादा परेशान होंगे। यानी कि अपनी चिंता को आप जितना बढ़ा रहे हैं, फिर से मैंने कहा ये आपके ऊपर ही डिपेंड करेगा और उससे कोई तत्व, उससे कोई एक हल आपको नहीं मिलेगा। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए फाइव ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। तो देखिए ये भी कोई बहुत पॉजिटिव कार्ड नहीं है। ये कार्ड कहता है कि कहीं आपको ऐसा लग सकता है किसी खास लव्ड वन की तरफ से या फिर अदरवाइज भी आपको अपनी चीज़ों में नहीं इंक्लूड कर रहे, आपको अपनी बातों में नहीं इंक्लूड कर रहे, कहीं किसी लेवल पे एक रिजेक्शन या तो आप महसूस कर रहे हैं या फिर मनी, पैसा, फाइनेंसेस की तरफ से छोटे मोटे इश्यूज हैं। अब देखिए मैंने बहुत जोर देकर कहा छोटे मोटे, because weekly reading में बहुत बड़ी चीज़ें होती नहीं हैं, इक्का दुक्का लोगों की बात अलग है। तो छोटे मोटे इश्यूज सबके लिए डिफर कर सकते हैं। कुछ के लिए हो सकता है आप कुछ शॉपिंग करना चाह रहे हैं या कुछ बड़ा खरीदना चाह रहे हैं, आपको लग रहा है कि भाई इतने पैसे नहीं हो पा रहे हैं, या जो भी आप करना चाह रहे हैं आपके बजट से बाहर है। एंड देखिए और भी बहुत सारे हो सकते हैं रीज़न, जैसे इंस्टॉलमेंट आपके घर की जानी है या कुछ भी है पर्सनल फ्रंट में, मनी पैसे से रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज मसले रह सकते हैं, और कुछ के लिए हेल्थ से रिलेटेड भी छोटा मोटा इशू रह सकता है। तो यहाँ पर देखिए अपनी हेल्थ का ख्याल रखें। थोड़ा सा भी अगर आपको लगे कि भाई आप ठीक नहीं फील कर रहे हैं, आप डॉक्टर को कंसल्ट करें, क्योंकि कितनी बारी हम इग्नोर कर देते हैं, हम इतनी अटेंशन नहीं देते हैं। और बाकी देखिए इस वीक की रीडिंग है, नया वीक नई एनर्जीज लेकर आएगा। इस वीक आप ओवरऑल ही अपनी सेल्फ टॉक को पॉजिटिव रखें, लोगों से बहुत ज़्यादा उम्मीदें ना रखें, क्योंकि हो सकता है कि लोग आपको उतना अटेंशन नहीं दे रहे हैं, उतना एक जैसे बोलते हैं ना भाव नहीं दे रहे हैं, आप पे उतना फोकस नहीं कर रहे हैं। ये भी हो सकता है कि आपको किसी लेवल पे इग्नोर कर रहे हैं, अवॉइड कर रहे हैं, और अगर आप बहुत हाई एक्सपेक्टेशंस उनसे नहीं रखेंगे तो फिर आप हर्ट नहीं होंगे। तो थोड़ा सा इस वीक इश्यूज मसले रह सकते हैं।
और अगर आप पॉजिटिवली डील करते हैं तो ये वीक ठीक ठाक जाएगा, और अगर नहीं डील करेंगे तो फिर आप परेशान हो सकते हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए प्रोटेस्ट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है स्टार्ट अ रेवोल्यूशन। तो जो भी चीज़ आपको ठीक नहीं लग रही है, आपने टॉलरेट नहीं करना है इस वीक, आपने बर्दाश्त नहीं करना है, आपने उसके लिए स्टैंड लेना है, आपने प्रोटेस्ट करना है, आपने एक्सप्रेस करना है कि भाई ये ठीक नहीं है, ये मैं नहीं करूँगा, नहीं करूँगी। तो ये सिर्फ मैं आपको एग्जाम्पल दे रही हूँ, मतलब इस तरीके की एनर्जीज में रहना है और सबमिसिव होके, डर के, दब के चीज़ों, दब मतलब एक दब्बू बन के चीज़ों को नहीं डील करना है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए the moon का कार्ड है, इसके हिसाब से वाइट कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेगा एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे। तो ये था स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए सेजिटेरियस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है सिक्स ऑफ सोर्ड्स और ये कार्ड कहीं मूवमेंट की बात करता है, शिफ्ट की बात करता है, change of place, change of location की भी बात करता है, या फिर मैं ऐसा भी कह सकती हूँ ओवरऑल या फिर ब्रॉडर लेवल के लिए चेंजेस को भी रिप्रेजेंट करता है। और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। कुछ के लिए हो सकता है कि सिंपली आप ट्रैवल करना चाह रहे हैं, कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है पीछे अटका हुआ महसूस कर रहे थे, उसमें से इस वीक आप बाहर निकल रहे हैं, या फिर जो भी प्रॉब्लम्स थी, इश्यूज थे, कहीं उनसे एक दूरी आपकी बन रही है, आप उनसे आगे बढ़ रहे हैं। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि चेंजेस भी एक कार्ड रिप्रेजेंट करता है, तो चेंज ऑफ ऑफिस हो सकता है, चेंज ऑफ जॉब हो सकती है, प्रोजेक्ट, टीम, कुछ भी तरीके का चेंजेस या तो हो रहे हैं या फिर आप चाह रहे हैं और उसी से ही रिलेटेड एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं। तो देखिए overall this is a neutral card और कहीं you know फिर से कहूँगी मूवमेंट की बात करता है, आगे बढ़ने की बात करता है। इनफैक्ट ये कार्ड कहता है कि प्रॉब्लम से आप आगे बढ़ रहे हैं। ये कार्ड ये नहीं कहता है कि आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई हैं या फिर सब कुछ बहुत बढ़िया हो गया है, बट येस you know जो चीज़ पहले आपको बहुत बॉदर कर रही थी, आप कहीं उससे आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं, वो आपकी प्रॉब्लम कम होती हुई दिख रही है। तो इस तरीके से अगर हम देखें तो ये कार्ड ठीक ठाक एनर्जीज की बात करता है। और जैसे कि मैंने आपको बताया change of place, change of project या फिर कुछ भी तरीके की चीज़ें या तो हो रही हैं या फिर आप चाह रहे हैं और उसी से ही रिलेटेड एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं। और इन्हीं चीज़ों के लिए किसी इंसान का सपोर्ट भी आपके लिए रहता हुआ दिख रहा है, आपके साथ कोई इंसान रहता हुआ दिख रहा है। व्हेन ऐसे कोई इंसान रहता हुआ दिख रहा है, मतलब ये नहीं कि वो आपके घर में रह रहे हैं, आपके ऑफिस में रह रहे हैं, येस उनका सपोर्ट आपके लिए अवेलेबल रह, अवेलेबल रहता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए नाइन ऑफ कप्स का कार्ड है और ये कार्ड कहीं विश कम ट्रू होने की बात करता है and this is one of the best cards in tarot. तो इस वीक पर्सनल फ्रंट में बहुत एक हैप्पी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। मैं ये नहीं कहूँगी कि सब सेजिटेरियस की कोई विश कोई डिज़ायर पूरी हो रही है, लेकिन डेफिनेटली कुछ सेजिटेरियस की कोई विश कोई डिज़ायर इस वीक ज़रूर पूरी होती हुई दिख रही है। कुछ के लिए बहुत ही छोटी मोटी बेसिक कोई डिज़ायर इच्छा हो सकती है, कुछ के लिए बड़ी हो सकती है और ओवरऑल अगर आपकी कोई इच्छा नहीं पूरी हो रही है तो जो भी आपकी इच्छाएँ हैं आप उन पे फोकस कर रहे हैं। क्योंकि कितनी बारी होता है ना, हम बाकी चीज़ों में इतने इन्वॉल्व होते हैं कि हम अपनी जो हमारी ख्वाहिशें होती हैं, जो हमारी डिज़ायर्स होती हैं, उनको इग्नोर करते हैं, उनको स्नब करते हैं, उन पे हम अटेंशन ही नहीं देते हैं। और कहीं ना कहीं देखिए सरफेस लेवल के लिए ज़रूर हम खुश रहें, लेकिन डीपर लेवल के लिए वो एक हैप्पीनेस नहीं रहती है। और जब हम अपने ख्वाहिशों के डायरेक्शन में एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हैं, हमें एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिलता है, तो हमें बड़ी खुशी होती है। तो इस किस्म की भी खुशी इस वीक रह सकती है जहाँ पर आप अपनी ख्वाहिशों पे फोकस कर रहे हैं, अपनी डिज़ायर्स पे अटेंशन दे रहे हैं, उस डायरेक्शन में एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं और आपको कहीं एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिल रहा है, यानी कि किसी लेवल पे आपको लग रहा है कि यस, अब ये आपकी ख्वाहिश, अब ये आपकी डिज़ायर पूरी हो जाएगी। अब देखिए यहाँ पर इस कार्ड को अगर आप देख पा रहे हैं तो अलादीन और उसका जिनी का लैम्प है। तो फिर से मैं आपको यही कहूँगी कि जो भी आपकी विशेज़ हैं, डिज़ायर्स हैं, उनके पूरे होने के चांसेस हैं, उन पे फोकस करें। एंड एक happiness, joy, eating, drinking, merry making, celebration, happiness, फिर से मैं कहूँगी इस वीक पर्सनल फ्रंट में रहती हुई दिख रही है। बहुत अच्छा आपका पर्सनल फ्रंट जाता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस है आप लोगों के लिए इविल क्वीन का कार्ड है और ये कार्ड कहता है you deserve sugar not salt. तो देखिए मैंने बहुत बारी अपने वीडियोस में कहा है कि सामने वाला हमें कैसे ट्रीट करता है ना, यकीन मानिए बहुत हद तक हमारे ऊपर डिपेंड करता है। अगर हम सामने वाले की चीज़ें टॉलरेट करते रहते हैं, बर्दाश्त करते रहते हैं, तो फिर और ज़्यादा वो उस तरीके का बिहेवियर हमारे साथ करते हैं। आपने बचपन में सुना होगा जो चिढ़ता है ना उसे लोग ज़्यादा चिढ़ाते हैं। तो अगर कोई आपके साथ गलत कर रहा है, सिर्फ वो रिस्पॉन्सिबल नहीं है, आप भी रिस्पॉन्सिबल हैं। अगर आप उनका गलत बर्दाश्त कर रहे हैं तो यहाँ पर इविल क्वीन का कार्ड आपको यही मैसेज दे रहा है कि हेल्दी बाउंड्रीज बनाएँ और जो गलत है उसको बिल्कुल भी टॉलरेट ना करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए चिरोन का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था सेजिटेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
चलिए कैप्रिकॉन्स, आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है एट ऑफ वॉन्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में बहुत एक स्पीड, बहुत एक मूवमेंट रहती हुई दिख रही है। अब देखिए ये स्पीड मूवमेंट सबके लिए डिफर करेगी। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि सडनली आपका ट्रैवल का प्रोग्राम बन गया और आप जल्दी जल्दी जा रहे हैं, जल्दी जल्दी आ रहे हैं, तो you know एक तेज़ी सी रहती हुई दिख रही है, तेज़ी इन टर्म्स ऑफ स्पीड रहती हुई दिख रही है। पीछे किसी भी चीज़ में अटका हुआ महसूस कर रहे थे या फिर बहुत ही धीमे धीमे चीज़ें आगे बढ़ रही थी, इस वीक आपको समझ में ही नहीं आएगा कि एकदम से कैसे चीज़ें आगे बढ़ती जा रही हैं। ये वीक कहाँ शुरू होगा, कहाँ ख़त्म होगा, आप समझ नहीं पाएंगे। अगर कोई भी प्रोजेक्ट पे आप काम कर रहे हैं, उसकी डेडलाइन नज़दीक आ रही है, तो इस वीक आपको ऐसे लग सकता है कि भाई फटाफट काम ख़त्म करें। और ओवरऑल भी कहीं you know जो भी काम पे आप फोकस कर रहे हैं, जो भी चीज़ में आपकी इन्वॉल्वमेंट है, आपको एक फीलिंग आ सकती है कि बस अब ये ख़त्म हो और आप आगे बढ़ें, नए सिरे से चीज़ों को शुरू करें। तो कहीं you know चीज़ों को कंप्लीट करने की तरफ एक फोकस रहता हुआ दिख रहा है, उस डायरेक्शन में एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं। और या तो आप बहुत तेज़ी से अपने गोल मकसद को पाना चाह रहे हैं एक्सटर्नल फ्रंट में, जैसे कि अभी मैंने आपको बताया चीज़ें बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रही हैं और आप उनके साथ अपनी स्पीड मेंटेन करना चाह रहे हैं। तो जो भी हो, जिस किस्म की स्पीड हो, जिस किस्म की मूवमेंट हो, कहीं ग्रोथ और प्रोग्रेस के डायरेक्शन में ही आप जाते हुए दिख रहे हैं। ऑल इन ऑल ये कार्ड पॉजिटिव है और पॉजिटिव ही चीज़ों के होने की बात करता है। कभी-कभी होता है ना, इतनी सारी चीज़ें एक साथ हो रही होती हैं कि हमें समझ में ही नहीं आता कि हम किस पे फोकस करें, किस पे हम ना इतना अटेंशन दें, और इस चक्कर में बहुत अच्छी चीज़ें मिस हो जाती हैं। तो थोड़ा सा अलर्ट रहना, थोड़ा सा अटेंटिव रहना भी इस वीक काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। तो ओवरऑल देखिए इस तरीके की एनर्जीज हैं और फिर से मैं कहूँगी ग्रोथ प्रोग्रेस की तरफ ही आप जाते हुए दिख रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए द वर्ल्ड का कार्ड है और ये कार्ड कहीं एंडिंग बिगनिंग की ब्रॉडर लेवल के लिए बात करता है। अब ये थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि बहुत टाइम से जो भी काम आप कर रहे हैं, कहीं इस वीक आपका एंड हो रहा है और आप नए सिरे से चीज़ों को शुरू कर रहे हैं। और देखिए ब्रॉडर लेवल के लिए अगर मैं देखूं तो एक फेज़ के एंड हो के नए फेज़ के शुरू होने की बात करता है। मैं सिर्फ और सिर्फ आपको एग्जाम्पल दे रही हूँ। देखिए जब एक लड़की की शादी होती है तो जो उसका सिंगलहुड वाला फेज़ होता है वो ख़त्म होता है और शादी का एक नया फेज़ शुरू होता है। I am just giving you an example कि कैसे एक एंडिंग बिगनिंग इस वीक रह सकती है। अब ये Weekly रीडिंग है तो मैं ये नहीं कहूँगी कि हाँ बहुत बड़ी कोई चीज़ हो रही है, जैसे कि मैंने आपको एग्जाम्पल दिया है, छोटी-छोटी सी चीज़ें जिन पे आप काम कर रहे थे या you know बहुत टाइम से लिंगर ऑन कर रही थी वो कंप्लीट हो सकती हैं। और ये वर्ल्ड का कार्ड है तो हो सकता है आउट ऑफ द कंट्री से रिलेटेड कोई एक्टिविटी, कोई you know चीज़ आप कर रहे हैं या फिर हो रही है, और कहीं जो भी आप कर रहे हैं एक अप्रिसिएशन, रिकग्निशन आपको मिलती हुई दिख रही है। काफ़ी एक्टिव आप रहते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि बहुत एक movement you know personal front में भी हो रही है। आप एरोबिक्स, डांस या इस तरीके की एक्टिविटीज़ में या स्पोर्ट्स वाली एक्टिविटीज़ में खुद को इन्वॉल्व कर रहे हैं, ज़्यादा जिमिंग कर रहे हैं, तो इस तरीके की भी एक मूवमेंट पर्सनल फ्रंट में रह सकती है। और कहीं देखिए ये कार्ड किसी चीज़ के क्लोज होने की भी बात करता है। स्पेसिफिकली रिलेशनशिप में मैंने बहुत सुना है, मैम मुझे क्लोजर नहीं मिला। तो अगर इस तरीके की कोई चीज़ है या कोई भी और चीज़ है, जैसे अभी बताया भी मैंने आपको, जिस पे आप बहुत टाइम से काम कर रहे हैं, लिंगर ऑन हो रही है, वो कहीं क्लोज होते हुए या फिर आपको एक क्लोजर मिलता हुआ दिख रहा है। All in all the world is a very positive card और चीज़ें अच्छी या फिर बढ़िया या ठीक ठाक रहती हुई दिख रही हैं। और मैंने आपको बताया, फिर से बोल देती हूँ कि वर्ल्ड का कार्ड है तो आउट ऑफ द कंट्री से रिलेटेड कोई भी एक्टिविटी रह सकती है। कुछ के लिए हो सकता है आप ट्रैवल करना चाह रहे हैं या फिर आप कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि वीज़ा से रिलेटेड कोई काम है, पासपोर्ट से रिलेटेड कोई काम है, उस पर आप फोकस कर रहे हैं, उससे रिलेटेड चीज़ें इस वीक आप कर रहे हैं। तो मैंने यहाँ पे सिर्फ आपको एग्जाम्पल बताया किस तरीके से आउट ऑफ द कंट्री से रिलेटेड एक्टिविटीज़ इस वीक रह सकती हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए एक्सपेक्टेशंस का कार्ड है और ये कार्ड कहता है डोंट सीक एनीवन्स अप्रूवल। तो जो भी आप करना चाह रहे हैं, आप लोगों का अप्रूवल ना सीक करें। आपको नहीं समझ में आ रहा, आप खुद के साथ बैठें, अच्छे से चीज़ों को एनालाइज करें और जब आप श्योर हो जाएं, just you know go ahead with that. ये ना सोचें कि जब तक वो नहीं हाँ कहेंगे मैं नहीं करूँगा या करूँगी, या फिर एक बारी वो कह दें ठीक है तब तो ठीक है मैं आगे बढ़ जाऊँगा या बढ़ जाऊँगी। तो इस तरीके की एनर्जीज नहीं रहनी है। बियॉन्ड द पॉइंट लोगों का अप्रूवल, लोगों की एक क्या कहेंगे हम हिंदी में, you know advice तो नहीं कि हाँ उनकी सहमति कि भाई हाँ वो हाँ करेंगे तभी आप आगे बढ़ेंगे, वो चीज़ ना करें और बहुत हाई एक्सपेक्टेशंस भी किसी से ना रखें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए यूरेनस का कार्ड है, इसके हिसाब से all shades of blue indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था कैप्रिकॉर्न्स आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए एक्वेरियस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है seven of pentacles. I don't know इस कार्ड को आप कितना देख पा रहे हैं। इस कार्ड में जो फिगर है वो पौधों को पानी दे रही हैं और कहीं बीज बो रही हैं और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। यानी कि फ्यूचर के लिए आप क्या चाहते हैं उसकी एक तैयारी, उसकी एक you know effort इस वीक आप करते हुए दिख रहे हैं, या मैं कहूँगी एफर्ट भी नहीं, प्लानिंग आप इस वीक करते हुए दिख रहे हैं। और इसी से ही रिलेटेड थोड़ा सा हो सकता है आप पीछे मुड़कर देखें, आपने क्या किया जिससे कि एक पॉजिटिव रिजल्ट मिला, क्या किया जिससे कि आप परेशान हुए, और इन्हीं चीज़ों को अपने माइंड में रखते हुए करंट सिचुएशन में आप उन चीज़ों पे फोकस कर रहे हैं जो फ्यूचर में आप चाहते हैं। I hope कि आप समझ पा रहे हैं, it's not that complicated. मतलब you know एक प्लानिंग वाला फेज़ ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है, एक डिसीजन चॉइस लेने वाला फेज़ ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है, यानी कि आप क्या डिसाइड करें, क्या आप चॉइस करें जिससे कि आप वो चीज़ को अचीव कर पाएँ जो आप फ्यूचर में चाहते हैं। और पास्ट में भी क्या आपकी लर्निंग्स रही, क्या आपने लेसन्स रहे, क्या आपके फेलियर्स रहे, सक्सेस रहे, उनसे एक you know wisdom आप लेते हुए दिख रहे हैं। करंट सिचुएशन में उन चीज़ों को करना चाह रहे हैं, या फिर मैं ज़्यादा बोलूँगी उन चीज़ों से रिलेटेड प्लानिंग आप करते हुए दिख रहे हैं, एक होमवर्क करते हुए दिख रहे हैं जो फ्यूचर में आप चाहते हैं। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि you know आप जिस भी मकाम पे अभी हैं उससे क्या डायरेक्शन लें, आप यू टर्न लें, आप राइट टर्न लें, लेफ़्ट टर्न लें, क्या डिसीजन लें, क्या चॉइस लें, इससे रिलेटेड भी एक सोच आपके मन में रहती हुई दिख रही है। तो न्यूट्रल कार्ड है, कुछ भी गलत नहीं हो रहा, कुछ भी बहुत ग्रेट नहीं हो रहा, कहीं एक सोच, प्लानिंग, फ्यूचर से रिलेटेड you know कैसे आप चीज़ों को हासिल करें, उस पर ज़्यादा अटेंशन देते हुए दिख रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए सिक्स ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। ये कार्ड सक्सेस की बात करता है, ये कार्ड विक्ट्री की बात करता है। आप देख भी पा रहे होंगे इस कार्ड में एक फ्लैग है और जो फिगर है वो बड़े प्राउडली you know ये झंडे को ऐसे पकड़ के खड़े हैं, हाँ जी अचीव कर लिया, मिल गया। तो इस तरीके की एनर्जीज पर्सनल फ्रंट में है। पीछे किसी भी चीज़ को लेकर बहुत एफर्ट कर रहे थे, बहुत मेहनत कर रहे थे, इस वीक पॉजिटिव रिजल्ट मिलता हुआ दिख रहा है, या फिर आप उसको किसी भी लेवल पे अचीव करते हुए दिख रहे हैं। और उसके साथ जो एक एंथुजियाज्म होता है, एक्साइटमेंट होती है, हैप्पीनेस होती है, वही इस वीक रहती हुई दिख रही है। थोड़ा सा ना आपको ऐसे लग सकता है कि आपका लेवल अपग्रेड हो गया, आप थोड़ा सा अपने आप को हाई लेवल पे महसूस कर सकते हैं, जहाँ पर जो भी लोग आपके साथ हैं वो आपको बड़ा ऑ में देख रहे हैं या फिर बहुत अप्रिशिएट कर रहे हैं, अरे भाई देखो आपने अचीव कर लिया, और आपको भी ऐसी फीलिंग आ रही है देखो जी हो गया, कर लिया। हो सकता है पीछे लोग आपको थोड़ा सा डीमोटिवेट कर रहे हों या फिर आपको कह रहे हों कि भाई हो नहीं सकता है, पॉसिबल नहीं है, और आपने हिम्मत नहीं हारी, आपने एफर्ट किया, आपने बड़ा you know हर चीज़ से जहाँ पे फाइट करने की ज़रूरत थी। और यहाँ पे मैं लोगों के साथ नहीं बोल रही, खुद के थॉट्स के साथ, सिचुएशन सर्कमस्टांसेस के साथ आपने फाइट करी और अब वो विक्ट्री, वो हासिल अगेन, वो विक्ट्री, वो सक्सेस या तो आपको मिल रही है या फिर आपको ऐसा लग रहा है अब मिल जाएगी। तो बहुत एक वैसी वाली एनर्जीज इस वीक रहती हुई दिख रही हैं। अब देखिए सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेंगे, लेकिन आप बहुत अगेन मोटिवेटेड भी फील करते हुए दिख रहे हैं।
एंड बहुत एक गर्वित भी खुद पे होते हुए दिख रहे हैं, लाइमलाइट में रहते हुए दिख रहे हैं, लोगों की तरफ से काफ़ी एक अटेंशन, अप्रिसिएशन भी आपको मिलती हुई दिख रही है। All in all personal front से रिलेटेड ये वीक काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए स्पेसशिप का कार्ड है और ये कार्ड कहता है don't be afraid to sing. तो जो भी आप चाहते हैं या फिर मैं कहूँगी जो भी आप एक्सप्रेस करना चाहते हैं अपने लव्ड वंस को, प्रोफेशनल फ्रंट में अपने को वर्कर्स को, उसको ज़रूर आप तरीके से एक्सप्रेस करें। अगर किसी भी तरीके की एक हेजिटेशन है, डर है, फियर है, तो उसको ओवरकम करें या फिर उसको अपने ऊपर ना हावी होने दें। बिंदास, बेखौफ होके अपनी दिल की बात बहुत ही तरीके से पोलाइटली एक्सप्रेस करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए जुपिटर ग्रह का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था क्या सॉरी एक्वेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए पाइसेस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है सेवन ऑफ वॉन्ड्स। और ये कार्ड जहां एक तरफ चैलेंजेस की बात करता है, ऑब्स्टिकल्स, अड़चनों की बात करता है, वहीं दूसरी तरफ सक्सेस और विक्ट्री की भी बात करता है। तो नटशेल में ये कार्ड कहता है जो भी इस वीक स्पेसिफिकली आप प्रोफेशनल फ्रंट में कर रहे हैं, कहीं एक स्मूथ गोइंग हो सकता है आपको ना मिले, छोटे मोटे चैलेंजेस रहें, अड़चने रहें, लेकिन अगर आप गिव अप नहीं करेंगे, बहुत ही will power, बहुत ही डिटर्मिनेशन के साथ करते रहेंगे अपना काम, तो डेफिनेटली आपको सक्सेस मिलेगा, डेफिनेटली आपको विक्ट्री मिलेगी। तो इस चीज़ का अगर आप ख्याल रखते हैं ये वीक आपका बहुत अच्छा जाएगा। लेकिन थोड़ा सा भी आप डर गए, घबरा गए और आपने हिम्मत हार दी, आपको लगा कि बस और नहीं हो सकता, इतना ज़्यादा एफर्ट नहीं कर सकते, इतना ज़्यादा मेहनत नहीं कर सकते, तो आप अपने गोल मकसद को नहीं अचीव कर पाएंगे। लेकिन वहीं you know आपने सोचा कि जो भी हो मुझे तो करना ही करना है, और आपने जो भी डिफ़िकल्ट पार्ट है उस पर फोकस नहीं किया, सिर्फ अपनी मेहनत पे फोकस किया, और अगर आप आगे बढ़ते रहे तो आप ज़रूर जो चाहते हैं उसको पा पाएंगे। कुछ के लिए हो सकता है कि इस वीक ही आपको वो पॉजिटिव रिजल्ट, पॉजिटिव आउटकम मिल जाए, कुछ के लिए हो सकता है आगे चल के मिले, लेकिन फिर से कहूँगी हिम्मत अगर आप रखेंगे, will power, determination के साथ चीज़ों को डील करेंगे, इनफैक्ट बहुत करेजियसली, बोल्डली हर चीज़ को फेस करेंगे, तो ज़रूर आपको सक्सेस मिलेगी। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए द सन का कार्ड है। The sun is one of the best cards in the deck. और देखिए अदरवाइज अगर आप देखें भी तो सन बहुत सारे लोग मानते हैं इज़ द रियल गॉड, क्योंकि अगर सन नहीं होगा तो ज़िंदगी में लाइफ नहीं होगी। सन हमें एनर्जी देता है, सन से हमें ऊर्जा मिलती है, और जब ये कार्ड रीडिंग में आता है तो जो भी आप कर रहे हैं उसमें बहुत ज़बरदस्त एक पॉजिटिविटी आ जाती है। और अगर हम खुद ही नेगेटिव हैं किसी चीज़ के लिए तो हमारा भी स्टेट ऑफ माइंड चेंज होता है।
नटशेल में हैप्पीनेस, जॉय, सक्सेस, विक्ट्री, जो भी इस तरीके की चीज़ें हैं इस वीक आपके पर्सनल फ्रंट में रहेंगी। सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस सब के लिए डिफर करेंगे क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। अगर पीछे किसी भी चीज़ के लिए बहुत एफर्ट कर रहे थे, मेहनत कर रहे थे, इस वीक या तो एक पॉजिटिव रिजल्ट आपको मिल रहा है या फिर आपको ऐसा लग सकता है कि बस अब ये काम आपका हो जाएगा। पीछे कंफ्यूज थे, क्लैरिटी नहीं थी, समझ नहीं आ रहा था, बहुत प्रॉब्लम्स थी, तो वो भी किसी लेवल पे एंड होती हुई दिख रही हैं, एक क्लैरिटी आती हुई दिख रही है। देखिए, जब सुबह सन आता है तो रात का अंधेरा गायब हो जाता है। मतलब मैं आपको समझा रही हूँ कि किस तरीके से एक क्लैरिटी बहुत ज़बरदस्त आती हुई दिख रही है, पॉजिटिविटी आती हुई दिख रही है, हैप्पीनेस, जॉय रहती हुई दिख रही है। कुछ के लिए हो सकता है किसी तरीके की सेलिब्रेशन है, गेट टुगेदर है, आप वेकेशन पे जाना चाह रहे हैं, वेकेशन प्लान कर रहे हैं, कोई you know एक सेलिब्रेशन, गेट टुगेदर करना चाह रहे हैं। तो देखिए, जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आ रही हैं मैं आपको कह रही हूँ। ऑल इन ऑल फिर से कहूँगी, happiness, joy, success, victory, enthusiasm, excitement, सब तरीके की चीज़ें किसी ना किसी लेवल पे आपके पर्सनल फ्रंट में इस वीक रहती हुई दिख रही हैं। एंड इन जनरल यहाँ पर गाइडेंस से आप लोगों के लिए मॉर्निंग का कार्ड है। तो देखिए, जो पर्सनल फ्रंट का कार्ड कहता है वहीं कहीं गाइडेंस का भी कार्ड रिप्रेजेंट करता है। मॉर्निंग कहीं नए दिन की शुरुआत होती है, नई बिगनिंग को रिप्रेजेंट करती है। तो देखिए, जो भी चीज़ें आपको सर्व नहीं कर रही हैं, आपको पीछे की तरफ खींच रही हैं, बॉदर कर रही हैं, ये कार्ड कहता है जितनी जल्दी आप उनको let go करेंगे, जितनी जल्दी जिस भी एरिया में नई बिगनिंग की रिक्वायरमेंट है वो आप करेंगे, उतनी जल्दी आप अपनी लाइफ में खूबसूरती लेकर आएंगे और बहुत ही एक हैप्पीनेस, जॉय लेकर आएंगे। एंड Astrology से आप लोगों के लिए प्लूटो का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of yellow, orange इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डेज आप लोगों के लिए होंगे थर्सडे एंड संडे। तो ये था पाइसेस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।